इस Question में दिया गया है, दो वर्ष के अंत में एक निश्चित राशि पर चक्रवृद्धि ब्याज रुपये चार सौ आठ होता है। उसी अवधि के लिए समान राशि पर साधारण ब्याज रुपए चार सौ है। तो वार्षिक ब्याज दर ज्ञात कीजिए। भाई जब दो वर्ष में साधारण ब्याज चार सौ है तो हर साल ब्याज तो बराबर मिलता है साधारण ब्याज में, तो एक वर्ष में कितना हो जाएगा? दो सौ। चक्रवृद्धि के केस में क्या दिया गया है इसने, जैसे मैं एक्स राशि मान लेता हूँ, एक्स राशि पर दो वर्ष का कैलकुलेट करते हैं, तो पहले वर्ष इस पर जो भी परसेंटेज लग रहा होगा वो simple interest मिलते हैं दो सौ रुपये। अगली बार एक्स पे तो दो सौ रुपये मिलेगा, लेकिन इस दो सौ पर और ब्याज मिलेगा, वो कितना मिल रहा है भाई? इसने बोला टोटल चार सौ आठ मिल रहा है, तो चार सौ तो ये हो गया, यहाँ पर आठ रुपये ब्याज मिल रहा होगा। ये आठ रुपये ब्याज किस पर मिल रहा है? दो सौ पर। हमें परसेंटेज बतानी है, तो आठ है वो दो सौ का कितना परसेंट है वो निकाल लेते हैं। दो जीरो से दो जीरो, दो चौको आठ, चार परसेंट हमारा आंसर आ जाएगा, जो कि ऑप्शन बी दिया गया है, ठीक है।